नामी शक्स घर पर हुआ धमाका एक भाई हलाप दूसरा सखमी जंगल से लाए गई जंगालूद शे में हुआ धमाका जड़ी बूटी तलाश करने के लिए गये थे जंगल जंगल हुआ। वाड के चात्रू में धमाका हुआ है अब बास नाइक नामी शक्स घर में धमाका हूँ एक भाई हलाक दूसरा जखमी जंगल से लाई गई जंगालू जुशे में हुआ धमाका गड़ी बूती तलाश को इनने के लिए गए से जंगल ब्रेकिंग नियूस थे स्वाक्ताप के जवी स्क्रीन पर एक भाई हलाक हुआ है तो दूसरा जखमी इस वाके के दौरान जंगल से लाई गई जंगालू जुशे में धमाका हुआ है तड़ी बूती तलाश करने के लिए जंगल गए थे और किष्टवार के छात्रों में धमाका हुआ है ब्रेकिंग जोस थे स्वाक्ताप के जीवी स्क्रीन पर लाकातार आपको बता रहे हैं किष्टवार के छात्रों में धमाका अब बास पनाई गनामी एश्ट्रक्स की घर में धमाका हुआ उस घर पहुंचे हैं जहां एक इंसिडेंट हुआ है सुबे इनको और इसमें एक बच्चा जो है राउन 18-20 येर्स का उसकी डेथ होगी और एक इंजूर्ड है इस इंसिडेंट को हमने माइना किया है ये दो बच्चे जंगल में सामने वाले जंगल में गे थे बुच्छी मौशीला क्लेक्ट करने के लिए उसके बार लाया और वापसी पर इनको एक रैमेनेंट रस्टिड ट्यूब टाइप स्टॉक्चर मिला जिसको आके सामने पीछे किचन में एक स्टील के पीस से खोलने की कोशिश की वह स्टील पीस भी हमें मिल गया और उससे ब्लास्ट हुआ एक वेक्ति का राइट हेंड चला गया और उसकी आंस्पाट होगी और उसकी एक फिंगर जोगा वो उड़के सामने एक लकड में फज गई दूसरा वाई दूरी इस वक्त हमारे रिपोर्टर राजा रेबर जमाल हमारे साथ जुड़ रहे हैं राजा रेबर जमाल किष्टवाण के शात्रू में जो धमाका हुआ है इसको लेकर आपके बास जानकारी क्या है एक बहुत ही दुफ़त गटना जो है ये चात्रू इलाके में हुई है जब दो भाई जो है वो जंगल में गए थे कुछ जो मौरशिला होता है गुचियां यहां जो हर्ब सोते हैं जंगलों में उनको ढूनने के लिए कि रिवायत है यहां पहाड़ी इलाकों में के जंगल में जो है उसे ढूंडा जाता है तो उसी के दौरान जो है एक राड जैसी मिलती है रस्टिड राड जो की बाद में यूगी जीयल का एक हिस्ता निकला जिसमें जो है उन्होंने उसको अपने घर लाया घर में जो है उसके साथ जो है उसको खोलने की कोशिश कर रहे थे और और उसमें किचन में जब ले गए तो उसको जो हैं, उन्होंने उटके उपर भी रखा, चुले के उपर भी रखा, जिसके वज़से हीट के चलते जुदेज़, तो किष्टवार के शात्रों में धमाका हुआ है और ये धमाके में आपको बता दें किष्टवार के शात्रों में धमाके के खबर के बाद लगातार जिस तरह से खबर सामना है उसमें इसामना है कि एक भाई हलाक हुआ है तो दूसरा जखमी हुआ है